हाई गाईज आज हम जोसेफाइन नौट सिखने वाले हैं सो लेट्स केट स्टार्टेड जोसेफाइन नौट बनाने के लिए पहले हम स्ट्रिंग को फिक्स कर लेते हैं अब हमें चार स्ट्रिंग मिलेगे जिसमें से हम पहले दो स्ट्रिंग का लूप बना लेंगे दूसरी दो स्ट्रिंग को लूप के पीछे ही रखेंगे अब हम पीछे रखी हुए दो स्ट्रिंग को लूप के उपर से गुमा कर पीछे ले जाएंगे और उपर के लूप से बाहर निकल कर twist and turn करते हुए लूप में से बाहर निकल कर हमें उनको खीचना है कुछ इस तरह अब हम थोड़ा सा एडजिस कर लेंगे जिससे हमें जोसिफाइं नॉट मिल जाएगी ये कुछ इस तरह के दिखी अब मैं बाकी दो नॉट्स भी complete करके first layer complete करती हूँ ये नॉट बहुत सुन्दर है आप इसको again square knot की तरह यूज कर सकते हैं और इसका strand बहुत ठीक दिखना है तो आप इसको अपने हिसाब से कहीं पर भी यूज कर सकते हैं आपने अगर हमारे बाकी की वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज उसे चेक कर लेना मैंने अब तब मैकरेम में यूज करने वाली basic knot सिखाई है square knot, spiral square knot, alternate square knot double half hitch knot के मैंने तीन पार्ट्स बनाये हैं horizontal double half hitch knot diagonal double half hitch knot vertical double half hitch knot मैंने उन सब का वीडियो बहुत डीटल में दिखाया है और तो और मैंने अभी तक एक design सिखाई है easy वाली और मैंने cross knot tutorial दिया है triangle knot tutorial दिया है और box knot उसको Chinese knot भी कहते है उसका भी tutorial दिखाया है मैंने सब की link description box में दे दी है आप उसे check कर लीजे और अगर आपको हमारी videos पसंद आती है तो please उसे like करे अपने दोस्तों के साथ share करे और अगर आपको ऐसी है और videos देखनी हो तो हमारे channel को subscribe करे subscribe button के बाजो में एक bell icon है उसे भी ज़रूर दबाना जिससे हमारी आने वाली हर video की notification आपको सबसे पहले मिलेगी अगर इस video को 50 likes मिल जाएंगे तो मैं आपके लिए एक bonus design दिखाऊंगी तो अगर आपको वो video चाहिए तो please इस video को like करना और comment में जरूर लिखना के आपको कैसे design चाहिए यहाँ पर मैंने first layer complete कर लिए है अब मैं alternate square knot की तरह alternate justify knot भी आपको दिखाऊंगी आपको इसके लिए alternate square knot की तरह ही same strategy उस करनी है inner side की strings को लेकर आपको justify knot पर आनी है जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है आपको अगर इस वीडियो के बारे में या फिर macram के बारे में कोई भी query है तो आप comment box में जाकर comment लिख सकते है या फिर आपको अगर मुझे personally question पूछना है तो आप मुझे Instagram पे भी follow कर सकते है या फिर मेरे एक Facebook account है पामागयान RD naam का आप उस पे भी मुझे question पूछ सकते है या पे मैंने second layer भी complete कर ली अब मैं third layer complete करने जा रही हूँ कर दो आप है कि अूचे दोची नुट है तैंक यूजय है